इनको लेकर जो घाथ हैं वो पूरी तरह से भक्तिमेंे, वो चला है भक्त घाथ के सामने पहुझ रहे हैं या कंगा किनारे पहुझ रहे हैं ऐसे में गौरखपूर में हमारे समबादाथा की तरफ से जैज़ा लिया गया है देखे क्या कुछ माहौल है गुरक्षपीट के पिठाथिश्वार उत्रप्रदेश के मुख्यमंतरी योगियादी तिनात के द्वारा गुरक्षपीट में पहली खिचड़ी चड़ाये जाने के बाद से अब मंदिर की पट खोल दिये गए हैं और हर कोई जो यहाँ पे अपने आस्था की खिचड़ी लेकर की पहुँचा है वो गुरु गुरक्षपीट के दरबार में खिचड़ी चड़ा रहा है हजारों की संख्या में रात से ही यहाँ पे सरधालों का ताता लगा हुआ था और सुबह लगभग चार बजे जब मंदिर के पट आम लोगों के खोले गए तो लोग यहाँ पे आकर के अपने भगवान को अपने आराध्य को अपने आस्था की खिचड़ी चढ़ा रहे हैं माना यह जाता है कि गुरु गोरक्षपीट के दरबार में जो भी आता है उसकी सा अब गोरक्षपीट में आकर के लोग सुबह के उस पल के इंतिजार कर रहे थे जब मुख्यमंत्री होगी यहाँ इतना यहाँ पर पहली खिचली चढ़ाए और उसके बास से वो यहाँ पर आकर कि खिचली चढ़ाए कहां से आई हैं पड़राना से आप आई हैं कब अच्छा पर देखेश्वाए और से पर दीखिचली चाहिए हैं अच्छा रही है यूगी आधि तरह प्रदेश मुख्मंद्री बने तब से कि यह दॉस्तर धालूं की संक्या है और बढ़रीये कि गुर्व गुरक्सनात के बारे में लोग आप काभी समझ रहे हैं अंज सूरह जै बताईए गूरु गुरक्सनात के बारे में आपने तौम गीत गाया है क्या आज कहेंगे गुरु गुरक्सनात कि इस दरवार में सुनली हमार किचडी चड़ावे आईनी आर राउरी दुआर बिनती सुनली हमार आगे मैंने गाया भिया कि पूझे वालन के बाबा आर लमहर कतार हा आर सिव जोगिया के बाबा राउर यावतार हा आरे दुनिया जाहान जाने महिमाय परमपार बिनती सुनली हमार किचडी चड़ावे आईनी राउरी दुआर बिनती सुनली हमार बिल्कुल हर व्यक्त की मौनो कामना ये होती है कि बाबा की इस दरबार में आये यहाँ पे अपने आस्था की एक इस्वी चड़ाए और चलिए अब रूप करेंगे